नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history NTA UGC NET JRF part 261 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें 1855 के संथाल हूल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा कथन सही है। इसमें दिया है पहला, भागलपुर के पास मेजर बरोज संथालों से लड़ाई में हार गए थे, सही है। दूसरा है गोक्को गोड्डा का एक महत्वपूर्ण नेता था, ये भी सही है। तीसरा है इस संदर्भ में महाजन दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नाम है, ये भी सही है। चौथा है एक समय था जब मुजफ्फरपुर के निकट गंगा घाटी के क्षेत्र पर संथालों का पूर्ण वर्चस्व था, ये इसमें गलत है, यानी एक दो तीन इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर दो है, संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन द्वारा कानूनी हो गया। अब क्या कानूनी हो गया इसमें दिया है पहला, संथाल परगना नामक राज्य क्षेत्रों का सृजन किया गया, सही है। दूसरा है किसी संस्थान किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कौन से उपाय किए गए, ये भी सही है इसमें। इसका आंसर हो जाएगा सी, एक और दो इसमें दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना महाराष्ट्र में घटित हुई? तो ये घटना हुई थी भील विद्रोह। भील विद्रोह जो है महाराष्ट्र में घटित हुई थी और ये घटना हुई थी 1812 ईस्वी में, 1219 तक भील विद्रोह हुआ था। क्वेश्चन नंबर चार है, मेवाड़, बाघड़ और पास के क्षेत्रों के भीलों में सामाजिक सुधार के लिए लोसीडिया आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? तो इस आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो ये किया गया था गोविंद गिरी द्वारा। आंसर होगा बी, गोविंद गिरी द्वारा। क्वेश्चन नंबर पांच है, जिस आदिवासी नेता को जगत पिता यानी धरती का आबा, धरती आबा कहा जाता था वह था, तो वह था कौन था? तो वह था बिरसा मुंडा। आंसर होगा D, Birsa Munda. Question number छह है, संभलपुर के अनेक ब्रिटिश विरोधी विद्रोहों का नेता निम्न में से कौन था? तो ये थे सुरेंद्र साई। आंसर होगा बी, सुरेंद्र साई। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और सही कालानुक्रम क्या इसमें है। तो सबसे पहले इसमें देखा जाए तो इसमें हुआ था संथाल विद्रोह। सबसे पहले कब हुआ था ये संथाल विद्रोह? तो ये हुआ था 1855 में, कहीं कहीं 1856 भी दिया रहता है। और इसके बाद हुआ था सिपाही विद्रोह, ये हुआ था अठारह ईस्वी में, सिपाही विद्रोह अठारह ईस्वी में। इसके बाद हुआ था नील विद्रोह 1860, कहीं कहीं अठारह सौ उनसठ भी दिया है। और सबसे लास्ट में थे दक्कन डंग, दंगे, तो ये हुए थे 1875 ईस्वी में। ये डेट है, तो इसका आंसर होगा आपका डी, डी क्रम से है ये। क्वेश्चन नंबर आठ है, अठारह सौ सत्तावन के पश्चात निम्नलिखित लोकप्रिय आंदोलन हुए। तो इसमें अठारह सौ सत्तावन के पश्चात लोकप्रिय आंदोलन कौन से हुए थे? संथाल विद्रोह तो पहले था अठारह सौ सत्तावन के पहले, ये पूछा है बाद में पश्चात में। तो नील क्रांति हुआ था, दक्कन के कृषकों का दंगे हुए थे अठारह सौ पचहत्तर वहीं बताए हैं। और नील अठारह सौ उनसठ में बिरसा मुंडा का उठाव हुआ था ये। तो ये दंगे हुए थे दो तीन चार इसमें सही है, इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर नौ है, अंग्रेजों के विरुद्ध भीलों द्वारा क्रांति प्रारंभ की गई थी। तो ये क्रांति प्रारंभ की गई थी, तो ये की गई थी मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो वह है नायक ताना भगत, ये सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, महात्मा गांधी एवं उनके विचारों से प्रभावित होने वाले प्रथम आदिवासी नेता थे। तो प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? तो वो थे जोडा नांग। कौन थे? जोडा नांग, ये पहले जनजातीय नेता थे। क्वेश्चन नंबर बारह है, इनमें से वह प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया था? तो वे थे एन एम लोखंडे। आंसर होगा C, N M Lokhande. Question number तेरह है, निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो वे थे चार्ल्स विल्किंस। आंसर होगा बी, चार्ल्स विल्किंस।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? तो ये प्रदान की गई थी किसे? माइकल मधुसूदन दत्त को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किसने कालिदास की प्रसिद्ध रचना शकुंतला का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था कालिदास की जो रचना थी शकुंतला, तो ये अनुवाद किए थे सर विलियम्स जोन्स ने। आंसर होगा डी, सर विलियम्स जोन्स ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है, ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली, यानी ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो वह अधिनियम है 1813, यानी चार्टर अधिनियम 1813 का, जिसके द्वारा शिक्षा पर जो है प्रतिवर्ष एक लाख रुपए अनुदान के रूप में दिया जाता था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो ये था, आंसर इसका ए होगा, छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वुड डिस्पैच के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? वुड डिस्पैच के बारे में, और कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो इसमें देखिए, सहायता अनुदान व्यवस्था जिसको ग्रांट्स इन एड शुरू की गई, ये सही है। दूसरा है विश्वविद्यालयों की स्थापना की सिफारिश की गई, ये भी सही है। तीसरा है शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की, ये गलत है। केवल एक और दो इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एक और दो सही है इसमें, एक और दो केवल सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चार्ल्स वुड का आदेश पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? तो ये संबंधित था किससे? शिक्षा से। चार्ल्स वुड्स का डिस्पैच या आदेश पत्र जिसको बोलते हैं, तो ये था शिक्षा से। अठारह सौ चौवन में ये जारी किया गया था चार्ल्स वुड का आदेश पत्र। क्वेश्चन नंबर बीस है, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया। तो हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर जो है विशेष जोर दिया गया, तो ये जोर दिया गया था प्राथमिक शिक्षा को। आंसर हो जाएगा सी, प्राथमिक शिक्षा को। हंटर आयोग कब गठित हुआ था? तो ये हुआ था अठारह सौ बयासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब हुई? नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह को। कब हुई थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह को।
क्वेश्चन नंबर 22 है, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? तो ये नियुक्त किए थे 1917 में। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत के औपनिवेशिक काम में अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत, या इसी को इंग्लिश में फिल्ट्रेशन सिद्धांत कहते हैं, या फिल्ट्रेशन थ्योरी किस क्षेत्र से संबंधित था? तो ये संबंधित था शिक्षा से। आंसर हो जाएगा बी, शिक्षा से। क्वेश्चन नंबर 24 है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? तो भारत में आधुनिक शिक्षा की नींव किससे पड़ी? तो ये पड़ी थी 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र से, 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र से। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई? तो वो शासनकाल किसका था? तो वो था लॉर्ड विलियम कैवेंडिश बेंटिंक का। 1835 में जो है इसको प्रस्ताव की स्वीकृति मिली कि अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया जाए। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।